हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Knowledge Zone चैनल पे। आज सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर के दिन हम PIB के जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको डिस्कस करेंगे। अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अगर आपको लेक्चर का pdf चाहिए तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहां से जाकर के pdf डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ है स्पेक्ट्रम के ऑक्शन के बारे में। तो यहाँ पर यूनियन कैबिनेट, जिसको कि चेयर किया जाता है डिपार्टमेंट प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, तो यानी कि यहाँ पर प्रपोजल दी गई थी डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा, जहां पर उन्होंने कहा था कि स्पेक्ट्रम की ऑक्शन को कंडक्ट किया जाए, तो इस प्रपोजल को अप्रूव कर लिया गया है यूनियन कैबिनेट के द्वारा। तो यहाँ पर जो भी स्पेक्ट्रम असाइन की जाएगी वो सिर्फ जो भी सक्सेसफुल बिडर होंगे उनको की जाएगी। इसके बाद ये जो भी कॉमर्शियल मोबाइल सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड कर सकेंगे जो भी सक्सेसफुल बिडर हैं उनको। इसके अलावा देखिए ये जो ऑक्शन होगी इसमें डिफरेंट बैंड के डिफरेंट फ्रीक्वेंसी के स्पेक्ट्रम को प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि 700 मेगाहर्ट्ज़, 800, 900, 1800, 2100, 2300, 2500 फ्रीक्वेंसी। तो ये डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज बैंड जो है वो इस ऑक्शन के थ्रू यहाँ पर अलॉट की जाएगी। इसके अलावा जो स्पेक्ट्रम है जो ऑफर किया जाएगा इस असाइनमेंट के थ्रू, उसकी वैलिडिटी जो है वो यहाँ पर 20 ईयर्स की होगी। तो जो टोटल फ्रीक्वेंसी की जो बैंड है वो होगी 2251.25 मेगाहर्ट्ज़ की, और जो टोटल वैल्यू है वो होगी three lakh ninety two thousand three hundred thirty two crore rupees की। तो इतनी <clears throat> यहाँ पर कॉस्ट आएगी इस प्रोजेक्ट के अंदर। देखिए इसके अलावा जो बिड अमाउंट है उसमें जो भी सक्सेसफुल बिडर होंगे उनको 3% की यहाँ पर एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू यहाँ पर उनको पे करनी होगी। इसके अलावा वायरलेस सर्विसेज जो कि एक्सक्लूडेड होंगे वो as a spectrum usage charges के तौर पर इनको देने होंगे। इसके अलावा जो स्पेक्ट्रम जो जीतेगा इस ऑक्शन में उनको इस तरह के सर्विसेज अलग से लेने होंगे। तो यहाँ पर स्पेक्ट्रम की जो ऑक्शन है वो एक ट्रांसपेरेंट प्रोसेस के थ्रू किया जा रहा है, जहां पर जो भी स्पेक्ट्रम असाइनमेंट होगा वो सिर्फ सक्सेसफुल बिडर्स जो होंगे उनको यहाँ पर दिया जाएगा। इसके अलावा जो भी सफिशिएंट स्पेक्ट्रम अवेलेबिलिटी है इसके थ्रू जो क्वालिटी है टेलीकॉम सर्विसेज की वो काफ़ी ज़्यादा इन, इंक्रीज होगी और कंज्यूमर्स तक ये सर्विसेज पहुंच सकेगी। इसके अलावा यहाँ पर टेलीकॉम सेक्टर के बारे में अगर बात की जाए तो ये की इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर है जो कि स्ट्रॉन्ग लिंकेज प्रोवाइड करता है इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ। इसके अलावा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन है वो करने में भी काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा जो डिजिटल इंडिया है उसको इसके थ्रू एक्सपेंड किया जा सकता है और यहाँ पर जो डिसीजन लिया गया है कैबिनेट के द्वारा वो एक सैल्यूटरी इंपैक्ट पैदा कर सकता है जो भी ओवरऑल एक्सपेक्ट है उसके ऊपर।
तो यहाँ पर जो भी राइट दी गई है कि, कि जो स्पेक्ट्रम का यूज है, जो भी ऑक्शन के थ्रू यहाँ पर जीतेगा, तो जो भी इनकम्बेंट टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर है उनको ये फैसिलिटी दी जाएगी। इसके थ्रू जो नेटवर्क की कैपेसिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी और इसके अलावा जो नए प्लेयर्स आएंगे वो भी अपनी सर्विसेज को स्टार्ट कर सकेंगे। तो ये जो ऑक्शन है इसमें बिडर को कंप्लाई करना पड़ेगा जो भी कंडीशंस दी गई है उसको। तो जैसे कि यहां पर ब्लॉक साइज इशू की जाएगी बिडर्स को, जिसके अंदर वो अपनी बिड को यहां पर पूरा कर सकेंगे। तो यहां पर एक स्पेक्ट्रम की एक तरह से कैपिंग की गई है, यानी कि मैक्सिमम अमाउंट ऑफ स्पेक्ट्रम जो कि बिडर को दी जाएगी after completion of this auction. इसके अलावा डिफरेंट रोल आउट ऑब्लिगेशन और पेमेंट टर्म्स भी इसके अंदर शामिल है। देखिए जो भी सक्सेसफुल बिडर होंगे उनको जब वो बिड जीत जाते हैं तो उनको एक अमाउंट पे करनी होगी जो भी उन्होंने फ्रीक्वेंसी वहां से ली है, जो उनको अलॉट की गई उसके लिए। तो चाहे तो वो वो सारा का सारा जो अमाउंट है वो उसको वन गो में यानी कि एक बार में भी दे सकते हैं, या फिर जो फ्रीक्वेंसी की जो बैंड उन्होंने ली है उसके अकॉर्डिंग फिर उनको यहाँ पर पेमेंट करनी होगी। जैसे कि अगर किसी ने यहाँ पर 700 मेगाहर्ट्ज, 800, 900 मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी अगर ये बैंड उन्होंने जीती तो यहाँ पर उनको 25% जो भी टोटल कॉस्ट है उसका देना होगा। इसके अलावा 50% देना होगा जिन्होंने 1800 मेगाहर्ट्ज से 2500 मेगाहर्ट्ज के बीच की जो बैंड अगर जीती है तो, और जो बचे हुए अमाउंट होंगे उसको 16 इक्वेटेड एनुअल इंस्टॉलमेंट के तौर पे देना पड़ेगा दो साल के अंदर। तो इस तरह से यहां पर इनको इस तरह की सर्विसेज अलॉट की गई है। अगली न्यूज़ है मेघदूत अवार्ड के बारे में। देखिए पोस्टल डिपार्टमेंट जो है उन्होंने यहाँ पर मेघदूत अवार्ड को दिया है। जो भी पोस्टल एम्प्लॉयज़ हैं उनकी अचीवमेंट जो रही है 2019 से 2020 के बीच में उसके लिए। तो ये अवार्ड हर साल दिया जाता है पोस्टल सर्विस में एक्सीलेंस के लिए। देखिए मेघदूत अवार्ड 2019-20 जो है वो दिया गया था एट कैटेगरीज के अंदर। कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसको जान लेते हैं। देखिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो यहां पर साइन की गई है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट और C S C E governance services India limited के बीच में। तो यहां पर इसके थ्रू यहां पर एक कॉमन सर्विस सेंटर को सेट करने की बात है in more than ten thousand postal office जो कि हमारी कंट्री में है। तो जिसके थ्रू यहां पर जी टू सी यानी कि गवर्नमेंट टू सिटीजन, इसके अलावा बी टू सी यानी कि business to citizen services provide की जाएगी जो भी सिटीजन रूरल और रिमोट एरिया ऑफ कंट्री से बिलोंग करते हैं उनको। अगली न्यूज़ है ग्रीन बिल्डिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर vice president of India Shri M Venkaiah Naidu ji ने यहाँ पर वर्चुअली इनॉग्रेट किया ट्वेल्थ ग्रीहा समिट को। ग्रीहा यानी कि green rating for integrated habitat assessment. तो इस समिट को ऑर्गेनाइज किया गया ग्रीहा काउंसिल हैदराबाद के द्वारा।
देखिए, यहाँ पर श्री वेंकैया नायडू जी ने वर्ल्ड ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल इसको कोट करते हुए कहा कि जो भी कंस्ट्रक्शन और बिल्डिंग एक्टिविटी है उसके थ्रू लगभग 39% जो है एनर्जी रिलेटेड CO2 emission होता है वर्ल्ड के अंदर। तो उन्होंने कहा है कि हमें एक्सेलरेट करने की ज़रूरत है जो टोटल डीकार्बनाइजेशन एफर्ट है उसको, ताकि हम एक अच्छा इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकें। इसके अलावा उन्होंने रूफ कूलिंग के पर भी जोर देते हुए कहा कि जो एरिया है प्रायोरिटी की वो यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया और कहा कि ओवर 60% ऑफ जो रूफ है हमारे कंट्री में वो या तो मेटल के बने हुए होते हैं या एस्बेस्टस के या फिर कंक्रीट के, जो कि हीट को ट्रैप करता है बिल्डिंग के अंदर और ये कंट्रीब्यूट करता है हीट आइलैंड इफेक्ट पैदा करने में अर्बन एरिया के अंदर। यानी कि जो अर्बन एरिया है वहाँ के बिल्डिंग जो होते हैं वो एस्बेस्टस कंक्रीट या फिर जो मेटल है उसके बने हुए होते हैं, जिसकी वजह से ये इफेक्ट पैदा होता है। उन्होंने कहा अगर कूल रूफ का यूज़ किया जाए तो जो लोअर जो इन इंडोर टेम्परेचर है उसको 2 से 4 डिग्री तक कम किया जा सकता है। इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने जो इम्प्लीमेंटेशन है bureau of energy efficiency energy conservation building code यानी ECBC code को यहाँ पर ऑब्जर्व करते हुए कहा कि इसका जो यूज़ है वो हमारे कंट्री में यूनिफॉर्म नहीं है। लेकिन उन्होंने यहाँ पर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की तारीफ करते हुए कहा कि इस चीज़ में तेलंगाना और आंध्र प्रदेश काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। इसके अलावा जो गृह काउंसिल है उसने यहाँ पर बिल्डिंग फिटनेस इंडिकेटर टूल्स को डेवलप किया है। देखिए ये जो टूल है ये एक free to use self assessment tool है जो कि ऑर्गेनाइजेशन को अलाउ करता है कि वो अपनी वर्क प्लेस की प्रिपेयर्डनेस को मेज़र कर सकें। अगली न्यूज़ है सेल यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में। स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने golden peacock environment management award 2020 जीता है। तो यहाँ पर जो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया है उसको ये जो अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। देखिए जो चेयरमैन है सेल के यानी कि श्री अनिल कुमार चौधरी जी, उन्होंने कहा कि सेल जो है वो इस अवार्ड को कंसेक्यूटिवली सक्सेसिवली 2 बार जीत चुका है साल में, और उन्होंने कहा कि जो एफर्ट है सेल की वो काफ़ी ज़्यादा है कि किस तरह से वो सस्टेनेबल और इन्वायरमेंटली रिस्पॉन्सिबल स्टील मेकिंग करे। तो ये अवार्ड जो है वो काफ़ी सम्मानित अवार्ड कहा जाता है इस कैटेगरी में। तो यहाँ पर कंसीडर किया जाता है इन्वायरमेंटल इशू जो कि ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है या फिर क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है। तो इन सारे इश्यूज को यहाँ पर देख करके ये अवार्ड दिया जाता है। तो इस अवार्ड के थ्रू यहाँ पर जो भी कॉरपोरेट्स हैं उनको इनकरेज किया जाता है कि वो इन्वायरमेंटल परफॉर्मेंस को इन्हेंस करें और जो भी उनके पीयर्स हैं उनको से के साथ compete करें और एक बेंच मार्क क्रिएट करें कि किस तरह से सस्टेनेबली यहाँ पर डेवलपमेंट किया जा सकता है। तो अगर सेल की बात की जाए तो ये कंटिन्यूसली जो है वो फोकस करता है कि किस तरह से जो वेरियस इन्वायरमेंटल मेजर्स हैं उनको एडॉप्ट किया जा सके और जो अपग्रेडिंग है पॉल्यूशन की, पॉल्यूशन कंट्रोल फैसिलिटी, उसको यहाँ पर अपग्रेड किया जा सके और जो रिसर्कुलेशन है वेस्ट वाटर की इंडिविजुअल यूनिट्स के अंदर उसको किस तरह से रिसर्कुलेट किया जा सके। इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा प्रयास किए जाते हैं जैसे ग्रीन कवर करना और जो भी इफिशिएंट हैंडलिंग है सॉलिड वेस्ट की उसको किस तरह से करना, तो इन सारी चीज़ों को काफ़ी फोकस करता है सेल। इसके अलावा यहाँ पर डिफरेंट प्रैक्टिसेस उसके द्वारा अटेन की जाती है ताकि जो क्लीनर इन्वायरमेंट है उसको अचीव किया जा सके और इमिशन को रिड्यूस किया जा सके और जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट है उसको कम किया जा सके। तो इस तरह से ये काफ़ी काइंड मैनर में यहाँ पर इस तरह की चीज़ों को रिकॉग्नाइज करती है। देखिए ये अवार्ड जो है सेल को कन्फर किया गया वर्चुअल अवार्ड प्रेजेंटेशन सेरेमनी के थ्रू। अगली न्यूज़ है Government of India और एनडीबी के बीच में एक अग्रीमेंट साइन हुआ है उसके बारे में। तो यहाँ पर न्यू डेवलपमेंट बैंक और Government of India ने एक लोन अग्रीमेंट साइन किया है जिसमें कि 1000 मिलियन की लेंडिंग की जाएगी ताकि जो इंडिया की इकोनॉमिक रिकवरी है उसको सपोर्ट किया जा सके। तो इसके थ्रू यहाँ पर रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट से रिलेटेड है और रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन से रिलेटेड है उसको किया जाएगा under Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme के अंतर्गत। तो ये प्रोग्राम जो है वो सपोर्ट करेगा गवर्नमेंट की ताकि जो भी एडवर्स इम्पैक्ट पड़े थे इकोनॉमी के अंदर कोविड नाइन्टीन सिचुएशन में उसको यहाँ पर रिकवर किया जाए और जो इकोनॉमिक रिकवरी है रूरल एरिया में इसको किया जा सके। तो इसके लिए यहाँ पर नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट जो है वो वर्क करेगा ताकि जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको फैसिलिटेट किया जा सके और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन किया जा सके ताकि जो रूरल डिमांड है उसको बढ़ाया जा सके और जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में जो गिरावट आई है कोविड नाइन्टीन के वजह से उसको यहाँ पर एक तरह से समाप्त किया जा सके या कम किया जा सके। तो ये प्रोग्राम जो है इसका पर्पस है कि जो ड्यूरेबल रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर एसेट्स है रिलेटेड टू एनआरएम उसको यहाँ पर एक तरह से क्रिएट किया जा सके और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को जनरेट किया जाए रूरल पुअर्स के लिए। इसके अलावा जो भी माइग्रेंट वर्कर्स है उनको जो भी अपने घर लौटे हैं अर्बन एरिया से तो उनको यहाँ पर मदद की जा सके ताकि जो उन्होंने अपनी लाइवलीहुड खोई है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान उससे उनको रिकवर किया जा सके। तो ये जो अग्रीमेंट है उसको साइन किया गया joint secretary department of economic affair ministry of finance on behalf of government of India और मिस्टर जियान जू जो कि वाइस प्रेसिडेंट है chief operation officer on behalf of NDB, तो इनके बीच में ये एग्रीमेंट साइन की गई है। अब जान लेते हैं एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में। देखिए जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है उसको इस्टेब्लिश किया गया था इंटर गवर्नमेंटल अग्रीमेंट जो कि ब्रिक्स कंट्री के बीच में साइन की गई थी fifth of fifteenth of July 2014 में। तो यहाँ पर जो पर्पस है इस बैंक का कि किस तरह से जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें रिसोर्सेज को मोबिलाइज किया जा सके और सस्टेनेबल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट को मोबिलाइज किया जा सके ब्रिक्स और जो भी अदर इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमिक्स इकॉनमी है या डेवलपिंग कंट्री है उनके बीच में। तो यहाँ पर एनडीबी के द्वारा वन बिलियन डॉलर का लोन दिया गया था तीस साल के लिए। इसके अलावा पाँच साल की यहाँ पर ग्रेस पीरियड भी दी गई थी। तो ये थी आज की पूरी news. Thank you thank you very much for discussion.